हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ सही होंगे। तो दोस्तों, आज आप लोग के लिए लेकर आ गई बहुत ही सिंपल एंड टेस्टी मज़ेदार रेसिपी। तो चलिए आज मैं बना के दिखाऊँगी आलू parwal ki sabji और ये रेसिपी आप लोग को बहुत ही अच्छा लगेगा, तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप लोग को कैसा लग रहा है। तो चलिए यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो कितना सुंदर और कितना कलरफुल दिख रहा है। तो आप लोग ऐसा ही ट्राई कीजिए। चलिए अब दिखा देती हूँ आप लोग को कैसा बनाती हूँ। तो सबसे पहले कढ़ाई में हमने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया, तेल को अच्छे से गर्म करके उसमें थोड़ी सी सॉल्ट और थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल दिया, ताकि जब मैंने parwal aloo को फ्राई करूँगी तेल मुंह पे ना छिटके। इसलिए अगर आप लोग पहले से ही नमक और हल्दी डाल के रखोगे ना तो आप लोग को बिल्कुल डरने का ज़रूरत नहीं है, मुंह पे तेल बिल्कुल नहीं चिटकेगा। तो parwal aloo को अच्छे से फ्राई करके चार पाँच मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लिया। अब उसको उठा ले रही हूँ, परवल को उठा लिया। अब उसी कढ़ाई में और थोड़ी मस्टर्ड ऑयल ऐड कर ले रही हूँ। ऐड करके और थोड़ी देर गर्म कर लेती हूँ, नहीं तो वो कच्चा स्मेल आएगा ना तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है, फिर डाल दिया हमने कलौंजी। अगर आप लोग को कलौंजी पसंद नहीं है तो आप लोग कोई जीरा या तो सूखी मिर्च या हरी मिर्च कोई भी डाल सकते हैं तड़का में। तो हमने कलौंजी और हरी मिर्च, तो दो हरी मिर्च को छोटी छोटी कट करके डाल दिया। अभी एक प्याज को हमने कूट लिया, तो कूटा हुआ प्याज को डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये रेसिपी है bangali style, तो आप लोग का अगर bangali style recipe पसंद है तो मुझे कमेंट करके बताइए, क्योंकि मैं खुद ही बंगाली हूँ तो मुझे खाना बनाने का बहुत शौक़ है। तो अभी फ़िलहाल तो मेरे पास उतना अच्छे से बर्तन नहीं है ढंग का, तो फिर भी मैं ट्राई कर रही हूँ। एक दिन न एक दिन मैं खुद ही मतलब बहुत अच्छी चीज़ खरीद सकता हूँ। तो मैं अभी बस ऐसे ही शुरू कर दिया यूट्यूब में आने का। तो अदरक लहसुन पेस्ट डाल के अच्छे से थोड़ी एक मिनट भून लिया। भूनने के बाद एक टमाटर को भी हमने थोड़ी सी हल्का कूट लिया, कूट के डाल दिया। अभी थोड़ी सी सॉल्ट डाल देंगे, सॉल्ट डाल के ढक के पका लेंगे टमाटर को ताकि जल्दी पक जाए। तो अभी एक प्लेट के मदद से ढक दिया। अभी देखिए यहाँ पे हमारा टमाटर जो है अच्छे से पक चुका है। थोड़ा इधर उधर करके मिक्स करके अभी सारी मसाला ऐड कर देंगे। मसाला में हम पहले से सॉल्ट डाले हैं, उसका हिसाब से स्वाद के अनुसार सॉल्ट, वन टेबलस्पून हल्दी powder, one tablespoon chilli powder, one tablespoon धनिया पाउडर, वन टेबलस्पून गरम मसाला। अब थोड़ी पानी डालूंगी ताकि मसाला जो है नीचे ना जले और अच्छे से फ्राई भी हो जाए। तो हल्की, बहुत ज़्यादा नहीं, एकदम थोड़ी सी पानी डालना है। पानी डाल के मसाला को अच्छे से भून लेना है।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मसाला हमारा अच्छे से भून रहा है। तो मैं ऐसा ही खाली में मसाला भून ले रही हूँ बिना ढक्कन की। तो अभी देखिए हमारा मसाला जो है अच्छे से भुन चुका है। अभी थोड़ी मिक्स करके जो parwal aloo को हमने फ्राई करके रखा था उसको डाल देंगे। डाल के अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। अभी parwal aloo को भी हमने एक दो मिनट पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मसाला का साथ हमारा parwal aloo एक दो मिनट के लिए पका लिया। अभी इसके लिए ग्रेवी डाल देती हूँ। ग्रेवी में हम जिस बर्तन में parwal aloo फ्राई करके उठा के रखा था उसी बर्तन में थोड़ी धो के पानी डाल दे रही हूँ। ग्रेवी हमको ज़्यादा नहीं रखना है, एकदम ठीक ग्रेवी रखना है। तो हम पानी का क्वांटिटी उतना ज़्यादा नहीं, क्योंकि आलू और परवल फ्राई किया हुआ है तो जल्दी ही पक जाएगा। तो अभी ढक के पका दे रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये देखिए आप लोग को देख के पता चल सकता है। तो यहाँ पे जो हमारा parwal aloo दिख रहा है बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बना है। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए और कितना कलरफुल दिख रहा है। तो आप लोग को अगर ये रेसिपी अच्छा लगा तो ज़रूर मुझे कमेंट में बताइए। तो एक आलू को हम देख ले रहे हैं पका है कि नहीं, तो आलू हमारा पक चुका है और परवल भी अच्छे से गल गया है। तो आप लोग भी ऐसा ही बना के खाइए। चलिए अब मैं परस के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितने कलरफुल है। मेरे जो कुकिंग करते हैं ना उसमें हमारा कैमरा उतना सही से नहीं दिखता है, क्योंकि पता नहीं मेरा कैमरा को कुछ दिक्कत है। तो चलिए जो भी है, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ।